Hello friends, welcome back to Engineers cooking और मैं हूं आपका दोस्त विनीत कुमार। तो आज के वीडियो में आपके लिए लाया हूं rajma masala. Rajma masala में जितना जोर rajma पे दिया जाता है उतना ही जोर मसाले पे दिया जाता है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो मैं चाहता हूं कि आप वीडियो एंड तक देखें और कमेंट्स ज़रूर करें। तो चलिए rajma masala बनाना स्टार्ट करते हैं। rajma masala बनाने के लिए यहाँ पर rajma को अच्छी तरह से आपको बिल्कुल अच्छी तरह से पकाना होता है। तो चार से पाँच घंटे rajma को पानी में रख दीजिए आप। उसके बाद लगभग चार से पाँच सीटी कुकर में देके अच्छी तरह से इसको पका लीजिए। यदि आपको rajma बहुत ही स्वादिष्ट बनाना है, rajma masala आपका बहुत ही स्वादिष्ट बने, तो आपको ध्यान रखना है कि rajma को बहुत ही अच्छी तरह से पका लें। आप देख सकते हैं मेरा जो rajma है बिल्कुल अच्छी तरह से पक गया है। और इसके बाद rajma मसाले में मसाले का जो योगदान है उसको ध्यान में रखते हुए मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको मसाला फ्राई करना है, मसाला रेडी करना है, क्या-क्या मसाला हम यूज़ करने वाले हैं इसमें।
तो फ्रेंड्स, मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैं चार से पाँच टमाटर यूज़ करूँगा, दो प्याज यूज़ करूँगा, चार से पाँच हरी मिर्च यूज़ करूँगा, आधा इंच अदरक का टुकड़ा यूज़ करूँगा। तो अदरक को हमें पतले पतले स्लाइस में बिल्कुल बारीक काट के रेडी कर लेना है। और अपना जो प्याज हरी मिर्च है इसको चॉप करना है और टमाटर को बिल्कुल बारीक पेस्ट रेडी करना है। इसके अलावा खड़े मसाले में लौंग यूज़ करूँगा, एक इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च, तेज़पत्ता, दालचीनी, जीरा और छोटा सा सौंठ या सूखी जो अदरक होती है उसका टुकड़ा यूज़ करूँगा। तो सबसे पहले आपको मसाले को हल्का सा फ्राई करना है। मसाले का जो मॉइस्चर है उसको बिल्कुल ख़त्म कर देना है। उसके बाद पीस के इसका पाउडर रेडी कर लेना है और तेज पत्ता को हम नहीं पीसेंगे इसमें। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। ऑयल में एक चम्मच के लगभग जीरा और चुटकी भर हींग ऐड करेंगे। इसके बाद जो अदरक हमने काट के रेडी किया था, अदरक को हल्का सा जीरे के साथ हम फ्राई करेंगे। और जब हमारा अदरक हल्का सा फ्राई हो जाएगा, इसके बाद प्याज और हरी मिर्च जो हमने चॉप करके रेडी किया था उसको ऐड करेंगे। प्याज और हरी मिर्च को फ्राई करने से पहले इसमें आप थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए और अपने जो मसाले हैं वो ऐड कर देंगे। तो हमने जो मसाला पीस के रेडी किया था उसको हम ऐड कर देंगे।
और कुछ एक्स्ट्रा मसाले भी इसमें ऐड करने होंगे आपको। तो उसमें आप एक चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच के लगभग गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। यदि आप चाहें तो rajma masala जो मार्केट में मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक चीज़ ट्रिक बता रहा हूँ मैं, आपको प्याज को धीरे धीरे फ्राई करना है और लगभग 10 से 15 मिनट तक हमें प्याज को फ्राई करना है। उसके बाद आपका जो प्याज है आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। और इसके बाद हमने टमाटर का जो पेस्ट रेडी किया था वो ऐड करने वाले हैं। राजमा मसाले की जो मेन ट्रिक है उसका मसाला होता है, तो हमने आपको जिस तरीके से मसाला बताया तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि उसी तरीके से फ्राई करना है आपको। अभी टमाटर को भी हम प्याज की तरह धीरे धीरे फ्राई करेंगे। गैस के फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है, टमाटर को धीरे धीरे फ्राई करना है। तो टमाटर भी हमारा लगभग सात से आठ मिनट लग जाएंगे फ्राई होने में। और जब टमाटर फ्राई हो जाता है तो टमाटर हल्का हल्का ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर देता है। तो लगभग सात से आठ मिनट बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल पानी सूख गया है, हमारा जो टमाटर है बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। इसके बाद इसमें अपने rajma ऐड करेंगे हम। और rajma को हम थोड़ा पकाने वाले हैं तो इसलिए इसमें एक डेढ़ लीटर के लगभग हम पानी ऐड करेंगे। ये वही पानी है जो हमने rajma उबालने के लिए यूज़ किया था। और इसको हम 10 से 15 मिनट और पकाएंगे। तो लगभग 10 मिनट बाद हमारा जो rajma बन के रेडी हो गया, इसमें हरा धनिया डाल के इसको हम सर्व करेंगे।
तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको मेरा ये छोटा सा राजमा मसाले का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस तरीके से मेरे वीडियो देखते रहिए और अपना प्यार बना के रखिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता हूँ मैं आपसे। Thank you.